This is question number 6 जो कि class 9 NCERT chapter diversity in living organism से लिया गया है। इस क्वेश्चन में बोला गया explain how animals in vertebrata are classified into further sub groups. तो वर्टिब्रेटा को हम कैसे फर्दर क्लासीफाई कर सकते हैं? तो vertebrata are basically classified into two classes. तो वर्टिब्रेटा को हम क्लासीफाई करते हैं एक तो पाइसेस में और दूसरा कैटेगरी जो हमारा होता है वो होता है टेट्रापोडा। ठीक है, दूसरा कैटेगरी हो गया हमारा टेट्रापोडा। अब टेट्रापोडा के अंदर क्या आते हैं? टेट्रापोडा के अंदर हमारे आगे फर्दर 4 क्लासेस आती हैं जो कि हमारी है Amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia. ये सब हमारे टेट्रापोडा के अंदर आते हैं। तो अगर हम पाइसेस देखें तो पाइसेस हमें पता है पाइसेस क्या होते हैं। जो स्पीशीज़ पाइसेस होते हैं उनका बॉडी कैसा होता है, उनका स्ट्रीमलाइंड बॉडी होता है। उसके बाद उनके पास क्या होते हैं, फिन्स होते हैं जो उन्हें हेल्प करते हैं मूवमेंट के लिए। इनका बॉडी स्ट्रक्चर अगर हम देखें तो इनका जनरली स्ट्रीमलाइंड बॉडी होता है। इनके पास फिन्स भी होते हैं जो कि इनको स्विमिंग में हेल्प करते हैं। ठीक है, तो ये सब कुछ स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स है पाइसेस के। बट अगर हम टेट्रापोडा स्पीशीज़ को देखें तो टेट्रापोडा स्पीशीज़ के पास कैसा बॉडी स्ट्रक्चर होता है, इनके पास 4 लिम्स होते हैं। ठीक है, अच्छा, इनमें फर्दर कैटेगरी होती है सबसे पहले एम्फीबिया की। एम्फीबियंस हमें पता है ऐसे स्पीशीज़ होते हैं जो लैंड में भी रह सकते हैं, पानी में भी रह सकते हैं। ठीक है, तो इनके पास क्या होता है, स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स होते हैं एम्फीबियंस के पास जो इन्हें अलाउ करते हैं ब्रीथ करने के लिए अंडर वाटर। तो ये लैंड में भी रह सकते हैं और वाटर में भी रह सकते हैं। दूसरा हमारे पास क्या है, रेप्टीलिया। Reptilia means reptiles. तो रेप्टाइल्स क्या करते हैं, रेप्टाइल्स हमारे क्रॉल कर लेते हैं, जैसे स्नेक्स हो गए, अर्थवॉर्म्स हो गए, ये सब कैसे स्पीशीज़ होते हैं, ये रेप्टाइल्स होते हैं। और इनका स्किन क्या होता है, इनका स्किन बहुत ही थिक होता है और ये बहुत ही हार्श टेम्परेचर्स को भी टॉलरेट कर लेते हैं। तो एक्सट्रीम टेम्परेचर्स को टॉलरेट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं एक्सट्रीम टेम्परेचर्स। तो these reptiles can also tolerate extreme temperatures. These reptiles can tolerate extreme temperatures. Next हमारे पास है एव्स। अब एव्स कैसे होते हैं, एव्स ऐसे स्पीशीज़ होते हैं जो कि फ्लाइट कर सकते हैं। फ्लाइट मीन्स क्या होता है, they are able to fly. तो इनका बॉडी कैसा होता है, इनका बहुत ही लाइट वेट बॉडी होता है और इनका बॉडी किस तरह से कवर्ड होता है, इनका बॉडी पूरी तरह से फेदर से कवर्ड होता है। ठीक है, अच्छा, उसके बाद क्या है, नेक्स्ट है मैमिलिया। अब मैमिलिया कैसे होते हैं, मैमिलिया होते हैं जिनके पास मैमरी ग्लैंड्स होते हैं, वो होते हैं हमारे मैमिलिया। ठीक है, इनका स्पीशीज़ क्या होता है, इनका स्पीशीज़ जो होता है, इन स्पीशीज़ का जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है वो कैसा होता है, हेयर से कवर्ड होता है। तो इनका जो स्किन है, इनके पास एक तो मैमरी ग्लैंड्स भी होते हैं और दूसरी चीज़ इनका जो स्किन है वो हेयर से कवर्ड होता है। तो इनके पास हमारे पास क्या होता है, इनके पास है मैमरी ग्लैंड्स